सरस्वती
सरस्वती स्थान पीछे क्या है इसमें? ये कहाँ से लेकर आ रही है?
स्कूल।
कहाँ लेके जा रही थी?
मैडम जी घर।
कौन मैडम जी के घर पे? तुम बोलो, इधर बोलो।
अमृति।
क्या नाम था मैडम का?
अमृति।
ये क्या है उसमें?
दाल।
क्या बोली मैडम?
मैडम जी कहलकै कि घर पे दे आओ।
घर पे स्कूल गई थी पढ़ने के लिए?
खगड़िया जिले के अलौली प्रखंड अंतर्गत शुंभा पंचायत के श्री शिव नारायण मध्य विद्यालय में मध्याह्न भोजन योजना का कुछ ऐसा हाल, बच्चे बेहाल, वही प्रधानाध्यापिका और बिचौलिए मालामाल हो गए हैं। सरकार बच्चों को दोपहर का भोजन मुहैया करा रही है, परंतु असलियत तो यह है कि अन्य सरकारी योजनाओं की तरह mid day meal योजना भी भ्रष्टाचार की शिकार है। प्रधानाध्यापकों के इस भ्रष्टाचार के बाद बच्चों को कैसा भोजन मिलता होगा यह आसानी से समझा जा सकता है। mid day meal योजना से बच्चों की जगह प्रधानाध्यापिका और बिचौलिए हिष्ट-पुष्ट हो रहे हैं। पूरी की पूरी योजना एक बड़े गोलमाल की भेंट चढ़ गई है। हद तो यह है कि इस भ्रष्टाचार में निचले स्तर से लेकर बीयर स्तर के पदाधिकारी के हाथ भी एमडीएम के गोलमाल में रंगे हुए हैं। मुख्य जिम्मेदार जांच करना भी जरूरी नहीं समझते। इसके अलावा जिम्मेदार पर्याप्त धनराशि मिलने के बाद भी भ्रष्टाचार करने से नहीं चूक रहे। इस कारण बच्चे घटिया खाना खा खा कर बीमार पड़ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ बुधवार को ग्रामीणों ने 3 छात्राओं को दाल व तेल विद्यालय से बाहर लेकर निकलते देखा तो उससे पूछताछ की तो बच्चों ने बताया कि उक्त विद्यालय के प्रधानाध्यापिका अमृति कुमारी ने उसे 5 किलो अरहर और 2.5 किलो मसूर दाल व तेल का 1 लीटर अपने घर पहुंचाने को बोला। फिर क्या था, बच्चों को शिक्षा के बदले चोरी सिखाने की बात पर आक्रोशित ग्रामीणों ने शुंभा खगड़िया पथ को जाम कर विद्यालय में ताला जड़ दिया। जिसके बाद डीएम डॉक्टर आलोक रंजन घोष, शिक्षा पदाधिकारी कृष्ण मोहन ठाकुर को फोन के माध्यम से शिकायत किया। जिसके बाद जिला कार्यक्रम अधिकारी कुमार अनुभव निरीक्षण करने पहुंचे, जहां ग्रामीणों ने हंगामा करते हुए उक्त शिक्षिका पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की मांग की। निरीक्षण के दौरान अधिकारी ने तीनों छात्राओं से पूछताछ की, जहां तीनों छात्राओं के बाद से संतुष्ट नजर आए और प्रधानाध्यापिका को फटकारते हुए कहा कि क्यों ऐसा किया, तो प्रधानाध्यापिका जवाब देने से बचते नजर आई। जिसके बाद अधिकारी ने छात्र छात्राओं से फीडबैक लिया, जहां ग्रामीणों के द्वारा मिली शिकायत सही साबित हुई। वहीं बच्चों ने घटिया भोजन खिलाने की बात कही, जिस पर रसोइये को भी फटकार लगाते हुए गुणवत्तापूर्वक भोजन बनाने का दिशा निर्देश दिया। वहीं जिला शिक्षा पदाधिकारी खगड़िया को प्रतांक 2974 दिनांक 13 दिसंबर 2022 के आदेश अनुसार वीर शिक्षक शंकर मोची को अविलंब प्रभार देने का आदेश दिया गया। स्थानीय ग्रामीणों और बच्चों ने बताया कि एक भी दिन सभी बच्चों को भोजन सही से नहीं मिलता है, न भोजन की गुणवत्ता सही रहती है, वहीं मेन्यू अनुसार एक दिन भी भोजन नहीं बनता है। जिस पर रसोइयों ने बताया कि जो जो सामान मिलता है प्रधानाध्यापिका द्वारा उसे बनाते हैं। इधर बच्चों को पढ़ाने की जगह चोरी सिखाने को लेकर परिजनों सहित ग्रामीणों ने विद्यालय में हंगामा शुरू कर दिया, जिस पर जिला कार्यक्रम पदाधिकारी ने सबको आश्वासन देकर शांत करवाया और कड़ी कार्रवाई करने की बात कही। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कार्रवाई होती है। फिलहाल तो इधर ग्रामीणों में आक्रोश का माहौल बना हुआ है।
क्या नाम हुआ बाबू? खुशी। पिताजी का नाम क्या नाम हुआ? राजा राम। क्या कहाँ घर हुआ?
सरस्वती
सरस्वती स्थान पीछे। क्या है इसमें? ये कहाँ से लेकर आ रही है?
स्कूल।
कहाँ लेके जा रही थी?
मैडम जी घर।
कौन मैडम जी के घर पे?
तुम बोलो इधर बोलो।
अमृति।
क्या नाम था मैडम का?
अमृति।
ये क्या है उसमें?
दाल।
क्या बोली मैडम?
मैडम जी कल के कि घर पे दे आओ।
घर पे स्कूल गई थी पढ़ने के लिए? किस क्लास में पढ़ती है?
दूसरा।
तुम किस क्लास में पढ़ती है?
दूसरा।
तुम्हारा क्या नाम हुआ बाबू?
निकिता।
निकिता। कहाँ घर हुआ?
सरस्वती।
क्या है इसमें?
दाल।
दिखाओ। क्या बोला गया? कहाँ लेके जा रहे थे?
मैडम।
घर देखा हुआ है। तो जैसा कि बताया जा,
मेरा नाम विनोद राम है।
कैसे इसको पकड़े?
इसलिए पकड़े कि बच्चा तीनों इधर से आ रही थी सामान लेके। हम बुलाए कि लड़की इधर आओ, आई। हमने पूछा कहाँ है घर है, सुम्बा। इधर कहाँ जा रही है? तो बोले कि मैडम अमृति मैडम घर पर जा रहे हैं। तो क्या कहाँ जा रही है? तो बोले कि इसमें दाल है, इसमें तेल है। मैडम बोली है कि हमको घर में पहुंचा दो। हमको तुम कहाँ से लाई है? तो बोलती है स्कूल से है, स्कूल से मैडम भेजी हमको, मैडम घर पर जा रहे पहुंचाने के लिए। ठीक है, ये नाम तो हम पूछे इसको, तब हम प्रियांशु जी को फोन किए।
क्या कहना चाहते हैं? क्या नाम हुआ आपका?
गुलशन कुमार।
क्या कहना चाहते हैं इस पर?
क्या कहना चाहते हैं मैडम जी और जो मास्टर है उस पर कार्रवाई होना चाहिए, जो बच्चे के लगवा के घर पे अपना स्कूल का ना सरकारी चीज़ अपने घर पे भेजवाते हैं।